इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, Mumbai के पास Bhiwandi में बड़े पैमाने पर विस्फोटक बरामद किया गया है। वहां एक हज़ार जिलेटिन की छड़ें और एक हज़ार डेटोनेटर एक कार से बरामद किया गया है। इस मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। बताया गया कि आरोपी विस्फोटक को Bhiwandi में किसी के पास Supply करने वाले थे, तो पुलिस ने तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। बड़ी मात्रा में Mumbai के पास Thane में विस्फोटक बरामद किए गए हैं। एक कार से ये विस्फोटक बरामद किए गए हैं और बताया जा रहा है कि ये किसी को देने वाले थे। आशीष मेरे सहयोगी फोन लाइन पर मौजूद हैं। आशीष, तीन लोगों की गिरफ्तारी हुई है, किनको ये विस्फोटक Supply करने वाले थे, इस बारे में कोई जानकारी मिली है?
जी फिलहाल जो है तफ्तीश जारी है और सबसे अहम बात यह कि एक हजार जिलेटिन की छड़ें और एक हजार डेटोनेटर, ये जो पूरी धमाके की सामग्री है, ये जो ये जो पूरी सामग्री है उसे लेकर ये तीनों ही आरोपी पालघर से एक ओमनी में लेकर Bhiwandi पहुंचे हुए थे। Bhiwandi में इसे किसे डिलीवर किया जाना था, इसकी तफ्तीश की जा रही है कि आखिरकार ये कहां से लाए गए थे, किस तरह से डिलीवर किया जाना था, किसे डिलीवर किया जाना था, उन सारी चीजों की तफ्तीश जारी है। पुलिस ने फिलहाल खुफिया जानकारी के आधार पर इस पूरे कंसाइनमेंट को पकड़ा है, जो कि कहीं ना कहीं सबसे आ, कहा जाए कि विस्फोटक सामग्री, ये वो ऐसी विस्फोटक सामग्री है जिसका कहीं ना कहीं संदिग्ध तौर पर आतंकी गतिविधि तक के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। फिलहाल पकड़े गए आरोपियों से पूछताछ जारी है और ये खंगालने खंगाला जा रहा है कि आखिरकार इतनी बड़ी विस्फोटक सामग्री उनके पास आई कैसे और वो Bhiwandi के इलाके में से किसे डिलीवर करने वाले थे।
आशीष, इतनी बड़ी बरामदगी ये सुरक्षा एजेंसियों की चिंता बढ़ाने वाली है। ये लोग कहां से लेकर के आ रहे थे, इनके तार और कहां कहां तक फैले हैं?
जी फिलहाल जो है जांच एजेंसियों में खुफिया विभाग जो है वो उसने तीनों ही आरोपियों से इंट्रोगेशन की है, जानकारी खंगाली गई है। इसके अलावा जो Bhiwandi पुलिस है वो इनके बैकग्राउंड को चेक करने में जुटी है और आरोपियों के जो मोबाइल फोन है वो जब्त कर लिए गए हैं और इन मोबाइल फोन से डाटा खंगाले जा रहे हैं कि आखिरकार ये किन किन लोगों के संपर्क में थे। सबसे अहम बात यह कि तीनों ही पालघर के रहने वाले हैं और वहीं की ओमनी रजिस्टर्ड भी है, जिसमें ये कंसील बनाकर छिपाकर जो है इस पूरी विस्फोटक सामग्री को लेकर यहाँ पर पहुंचे हुए थे। खुफिया जानकारी के आधार पर भी पूरा ऑपरेशन हुआ है, लिहाजा इस वक्त कई चीजें।
जी ठीक है, ठीक है आशीष, तो अब जांच पड़ताल जारी है, उसके बाद ही तस्वीर साफ हो पाएगी।
उत्तर प्रदेश के हाथ।